कॉनिश्यों मेनसान वेलकम बैक ट्यूमाइरिफ चैनल तो आज किस वीडियो के अंदर हम बात करने जा रहे हैं मीन नानो निहोंगो का ग्रैमर का चाप्टर नमबर 47 के बारे में तो चाप्टर नमबर 47 के जितने भी पैटरन है उन्हें हम वन बाइवन डिसकस करेंगे आज क इस वीडियो के अंदर चलिए ज्यादा टाइम वेस्ट के शुरू करते हैं आज की वीडियो को चलिए तो स्टार्ट करते हैं चाप्टर नमबर 47 मीन नानो नहीं होंगो काम सो प्लेन फॉर्म सो दिस इसके अंदर हम सीख रहे हैं तो इसका मतलब होता है सेंपली आई हीर ड सो दिस हाला कि सो दिस के हम और भी यूज हम पहले कर चुके हैं चाप्टर नमबर 43 के अंदर लेकिन उसको मैं भी डिसकस नहीं करूंगा क्योंकि उसको डिसकस करा तो आप शायद कन्फिस हो जाएंगे तो सबसे पहले हम इस सो दिस को सीख लेते हैं सिंपली कि इस करेंगा फुरू सो दिस तो ध्यान रहे जब आप यहां पर तो आपने मैंशन करा हैं हमने मैंशन किया है कि वैदर फोरकास्ट के अकॉर्डिंग नियोरू तो होता है अकॉर्डिंग तो जब आप किसी कोई सोर्स ऑफ इंफोमिशन को एडड करके सेंटेंस बताते हैं तो सब्सक्राइब नियोरू तो लगाएंगे जैसे अकॉर्डिंग तो वैदर फोकास्ट इट विल बी रेंग तुमॉरो ठीक है तो मौसम भाग के अनुसार कल बारिश होगी यह हमने बताया इसके अंदर हमने अपना कोई भी उपीनियन आड नहीं किया है So, I hear this Miss Maria is going to goa tomorrow मैंना सब्सक्राइब आराइब मारियसान सब्सक्राइब मेंस्समारियसान के मूंन से सुना है लेसन नमबर 33 के अंदर, जैसे मारिया सान वा आश्ता गोवा आए, इकू तो इत्ते ही मश्ता, मिस मारिया सेड, डैट शी इस गोवा टुमॉरो, तो almost similarities है, आप उपर वाले में देखेंगे, यहाँ पर हमने 110 लगाया है, तो इस केस में भी हमने क्या बता है, कि मारिया सान जो है गोवा जाएंगे, ऐसा मैंने सुना है, और नीचे वाले में हमने सिर्फ एक चीज़ के अंदर अलग है वो है मारिय सान ने कहा कि वह जा रही है यह जाएंगी तो लगबग सिम्लर्टीज हैं अलमॉस सिम्लर्टीज है ठीक है लेसन नमबर 33 में हमने यह वाला पैटन सीखा था आप चाहें तो वह देख सकते हैं इसके बाद है थर्ड तोमदाची नो हानाशी नी ओरू तो तो क्यो वा माई नीची सामुई देश अकॉर्डिंग तो माई फ्रेंड जो तो क्यो है वह एड्यक्टिब, सिम्पल ए रहेगा उसमें नाड्यक्टिब भी साथ ना लगेगा नाउन के साथ नो लगेगा और सात में आड होता है यो देश जिसका मतलब होता है इसा लगता है अब यह वाला पैटन जो है यह भी कंपेर करें हम 43 के देस से यह लगबक सोवकर के बराब कर रहे हैं हम ये pattern तब आड़ करते हैं यह योदिस तब आड़ करते हैं जब हमारे पास एक strong base of information होता है किसी भी बात के लिए हलागि हम sentence इसी तरीके से बोलते है कि ऐसा लगता है फिर भी हम योदिस इसलिए लगाते हैं क्योंकि हमारे के एक्जामपल देगें फर्स नारीता सांवा कोई भी तो तो के कौन सुरू योदिस याने मेनिंग इट सीम दैट मिस नारीता विल मैरी विद हर लव ऐसा लगता है कि मिस नारीता जो है वह अपने बॉइफ्रेंड के साथ स्वाधी करेंगी अब ऐसा क्यों लगता है आपने आपके पास कुछ ना कुछ स्ट्रॉंग बेस ओफ इंफ्रमिशन रही होगी रामसान ने आपको बताया या फिर आपको किसी उनके किसी क्लोज ने आपको बताया कि कल और घड़ नहीं रहेंगे तो जिसके विहाब पर आपने यह संतेंस बोला है थर्ड की बात करें मैंने पहली sentence को बताने से पहले आप कोई बताया था कि इसके अंदर हम कोई भी चीज बताते हैं वो हम किसी ना किसी strong information के base के अधार बेस के base पर ही बताते हैं कि यह चीज ऐसी है यह ऐसा लगता यह चीज़ ऐसी है तो देखो कई बार सेंटेंस में एसी सेचूइशन आ जाते जिसमें आप शौर नहीं होते ना गोर्ट और अगरते हैं सेंटेंस के मुझे कफ है मेरी बोडी में पेन है लेकिन अब मुझे सरदी हो गई यह जब यूज नहीं पता कि में सरदी हो गई है नहीं तो इसलिए जब शॉर्टी ना हो तब हम यूज करते हैं दो मो ठीक है यहां तक समझ में है इसके बाद हम देखते हैं के कुछ और एड्जेक्टिव और नाउन के कुछ सेंटेंस तना का सांवा खाइम होनो शुरूतों की का दोदा के सकते मास तना का सांच जो है शॉपिंग के टाइम पर कार्ड ही सिर्फ यूज करते हैं तो बैंदी नहीं हो दे इसमें इसा क्यों कहा गया क्योंकि अब हमने देख लिया है आंकों से रीजन यह था बेस श्ट्रांग बेस ऑफ इंफरमिशन यह था कि वह हमेश्व शॉपिंग के टाइम पर कार्ड यूज करता है इसलिए हमने इस रेंदेंस पैटन यूज किया है औरता है कोबे सांवा इसोगाशी Soyuz कोबे हैं वो बिजी लगते हैं क्यों बोला मैंने हो सकता है मैंनों उन्हें देखा है वह सुब़े से काम कर रहे हैं यह किसी ना बता है उनके बारे में तो कुछ ना-कुछ मेरे पास information रही है जिसकी वैजिस से मैंने योदिस लगा यहाँ अगर मैं यहाँ योदिस के जगह सो दिस लगा देता तो उस केस में इसोगाशी का एह फटाना पड़ता और सो दिस लगाता तो यह सीप्ल होता कि मैंने सामने वाले पर्सन के behavior को और उसे देख करके सिर्फ जज करके अपना judgment बता दिया आसा लगता है वो बिजी है लेकिन सोदेस और योदेस में फर्क यह सोदेस थोड़ा हलका होता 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 है योदेस जब आप बोले हो तो इस जादा higher probability है कि वो बिजी होंगे और सोदेस में इतना लाइक ही वांट्स मिल्क बच्चा रो रहा है लगता है कि उसे दूद चाहिए यह वो दूद चाहता है दूद पीना चाहता है इस तरीके से थे इनके जो इस चाप्टर में यूज है वह इस तरीके से थे अब मैं आपको लिए चलता हूं लास्ट कमपैरिजन वाले पॉर्श चलते हैं ओपर आई बटन पर क्लिक करके आप सो देख सकते हैं और वह आपको देखना भी जरूरी है क्यूंकि वहां पर हम उपकी मास फॉर्म को हटा आकर सो कर रहे थे लेगिंट 47 हमने युट बढ़ा कि भाईं पर हम प्लेन फॉर्म में कंवर्ड करके सो पहला दिफ्रे क्या है दोनों में डिफ्रेंस बहुत सिंपल सा है पहला सब पोजिशन जो 43 में आपने सोद इस पढ़ाता वह सब पोजिशन के लिए उस होता है यानि कि एक अंदाजा किसी परसन के बिहेवियर को देख करके या आपने कहीं कोई चीज देखी और सिर्फ उसे जज़ किया अपने आपसे और जज़ करके आपने वह चीज बोल दी तो यह उस केस में होता है वहीं दूसरी तरफ जो हमने यहां पर सोदस पढ़ा है डिफ्रेंस आप काफी देख सकते हैं यहां पर आपने अंदाजा लगाने के लिए यूज कि आप जो भी चीज आप जो भी इंफॉर्मेशन कनवे कर रहे हो इसमें आप कोई भी अपनी तरफ से एड नहीं कर रहे हो तो यह तो पहला मेजर इसमें डिफ्रेंस है ठीक है पहले वाले सोदस में 43 वाले में और 47 के जो हमने पर्स पढ़ा था उस सो में इन दोनों में वहां पर हमने पढ़ा था आमेगा फुरी सोदस हाला कि है तो आलमोस्स सिमलर उपर और नीचे दूसरा आइमिन दो मैंने एक्जैंपल लिया पर फुरी मस में मास रिमूब कर दिया फुरी सोदस कर दिया इसा लगता है कि बारिश होगी मौसम को देखा मौसम को देखके ज लगा रहे हो तो इट मीन्स वह आपने अपने आपसे जज़ करके वह चीज़ बताई कि आसा हो सकता है कि ऐसा हो ऐसा लग रहा है कि बारिश हो लेकिन अगर आपने आपने वह चीज़ कहीं सुनी है कहीं पड़ी है कुछ ना कुछ आपका strong information बेस रहा होगा जिसके वज़े दोनों की बात करें, तो मेनिंग में दोनों सेम है, लगता है बारिश होगी, लगता है बारिश होगी, लेकिन दोनों बात को कहने के तरीके अलग है, इनके पीछे का जो, अगर हम हिस्टरी की बात करें, इनके पीछे का परपस को देखें, तो दोनों के परपस अलग है, पहल यह सिंपल सा डिफ्रेंस था यह मैं आपको समुझाना चाहता था उम्मीद करता हूं आपको एसे इतना ही था उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आ Catholic दो चाहेँ इसके लाएम को सब्सक्राइब ना बihal कि भूली आपने नहीं जाते हैं लेकिन इसके लाव성 पर के साथ तब तक के लिए keep practicing keep smiling take care and bye